नवमह, पाठह, सुक्तयह, सुवजनों विद्यार्थि मित्रों, आपने नवमह, पाठह, सुक्तयह, सुवजनोंनु श्रवण अने पठन करीशूं, तथा तेना भावार्थनी समझ मेडवेशूं सुक्तयह, शब्दमा, सु अने उक्ती, तिवा बैपदो छे, सु इटले सारी रिते, उक्ती इटले कहवा एलूं वजन, जे सारी रिते व्यक्त थयूं छे, सारू छे, उत्तम छे, ते सुक्ती छे एक, नास्ती उद्यम समह बंधु हूँ भावार्थ, महनत जीवो कोई भाई के मित्र न थी बै, व्रुक्षाहा सत्पुरुशाहा इव भावार्थ, व्रुक्षो सत्पुरुशो जेवा होई छे त्रोण, शीलम, सर्वत्र, वैदनम भावार्थ, शील के उन्चु चारीत्र्य खरेकर बदेज दन रूप छे चार, मात्रु देवो भव भावार्थ, तु माताने देव मांजे पाच, सत्यमेव जयते भावार्थ, सत्यनोज विजय थाई छे छो, अहिन्सा परमो धर्मह भावार्थ, अहिन्सा श्रेष्ट धर्मचे साथ, विद्या विनयेन शोबते भावार्थ, विद्या विनये वडे शोबे छे आठ, उत्सव प्रियाहा खलू जनाहा भावार्थ, मनुष्यो खरेखर उत्सव प्रिया होय छे विद्यार्थी मित्रो, संस्कृत भाषा, संस्कार आपनारी भाषा छे संस्कृत भाषामा लखायेला, आपना वेदो, उपनिशदो, पुराणो, तैमज, अन्य ग्रंथोमा जीवन माटे बोध दायक, उत्तम विचारो, मली आवे छे आ विचारो, खुबज, तचुक्णा वाक्योमा हवा छता, श्रेष्ट विचार रतनो, बनी रहे छे आपने नवमह पाठह सुक्तयह सुवचनोमा सुक्तयह एक थी चार नो भावार्थ तथा समझूती जोईशूं एक, नास्ती उद्यम समह बन्दु हूँ भावार्थ, महनत जीवो कोई भाई के मित्र न थी, समझूती अहीं, महनत परिश्रमनु महत्व समझाववामा आवे लूँ छे महनत एज मानसनु सगो के विश्वास पात्र मित्र छे आडस मनुष्यना शरीर नो महान शत्रू छे ज्यारे महनत समान कोई बन्दु के मित्र न थी जात महनत थी वैक्ती पोताना बद्धाज कामों मा सफ़डता मेडवी शके छे मुश्केलीमा मुकाएला मानसने ज्यारे कोई सगा के मित्रो सहाई न थी करता त्यारे तेनी महनत अच तेने मुश्केली माथी बाहार नी कडवा माटे उप्योगी निवडे छे एटलेज तो कहवाईँ छे के जात महनत जिन्दा बाद 2. व्रुक्षाहा सत्पुरुषाहा इव भावार्थ व्रुक्षो सत्पुरुषो जिवां होई छे समझुती आ सुक्तीमा व्रुक्षो ने सत्पुरुषो नी उपमा अपवामा आवेली छे सत्पुरुषो हमेशा बीजालोकोनी सहायता करवा सत्पर रहता होई छे तेथी अहीं व्रुक्ष ने सत्पुरुषो साथे सर्खावामा अवेला छे व्रुक्षो आपणने गणी रिते उपयोगी थाय छे व्रुक्षो पोते तड़कामा उभारही बीजा पर छायडो करे छे तैमना फळो पन बीजा माटेज होई छे आथी अहीं व्रुक्षो ने सत्पुरुषो जेवा कहवामा आवेला छे त्रोण शीलम सर्वत्र वै धनम भावार्थ शील के उच्चु चारीत्र्य खरेखर बद्देज धनरूप छे समझुती आ सुक्तीमा शील एटलेके चारीत्र्य नेच सांच्चु धन गणियों छे जो विदेश जवानों थाय तो त्यां आपणी विद्याज काम आवे छे तेथी विदेशों मा विद्या धन छे जो कोई संकट आवी पड़े तो तेमा थी आपणने आपणी बुद्धीज बचावी शके छे तेथी आशंकटों मा बुद्धी एज धन छे पर लोकमा आपणो धर्मज आपणो रक्षन करी शके छे तेथी पर लोकमा धर्म एज धन छे परन्तु आपणू चारीत्रय अने सारा संसकारो ए आपणने तमामक्षेत्रे विजाई बनावे छे आथी आपणा जीवन मा चारीत्रय ने सौथी वधू महत्व आपवों जोईये आम शेल के उचु चारीत्रय खरेखर बद्धेज धन रूप छे चार मात्रो देवो भव भावार्थ तुम माताने देव मानजे समझुती अही माताने देव तुल्य गणवामा अवेली छे जे माता आपणने जन्म आपे छे ती जीवन आपनारी माताने देवतुल्य गणी सेमने मान आपवानी वात अहीं करवामा आवेली छे आपने त्यां केटलिक कहवतो छे के माते मा बिजा बद्धा वगडाना वा, मा वीना सुनो सिंसार वगेरे प्राचिन समय गुरु पोताना शिश्योंने दिक्षांत प्रवचनमा इटलिक सुक्तियों समझावतां जेम के मात्रु देवो भव अर्थात तु माताने देवतुल्य मान जे आजी रिते पित्रु देवो भव, आचार्य देवो भव, अतीथी देवो भव अहीं माता पिता, गुरु तथा महमानने देव समान गणी तेमने सन्मान आपवानू केहवामा आवियों छे आगडना तास पर जाओ आपणे नवमह पाठह सुक्तयह सुवजनोमा सुक्तयह पाच थी आठनो बावार्थ तथा समझूती जोईशू पाच सत्यमेव जयते बावार्थ सत्यनोज विजय थाय छे समझूती आसुवाक्य मुंडकोप निशदना एक मंत्रनो अंश छे आपणा भारत देशनो मुद्रा लेक्पन सत्यमेव जयतेज छे सत्यना मार्गे चालनार ने अनेक मुश्केलियोनो सामनो करवो पड़े छे पण छेवटे तेनोज विजय थाय छे सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र पर अनेक संकटो आव्या हता छतां तेव सत्यना मार्गे चालीने बदा संकटो ने पार करी गया हता आथी अरिश्चंद्र राजानो नाम अमर्थ है गयूं छो अहिंसा परमो धर्मह भावार्थ अहिंसा श्रेष्ट धर्मछे समझुती मन, वचन अने कर्मत ही कोईने दुख न आपवूं तेने अहिंसा कहवाई छे अहिंसाने ज श्रेष्ट धर्मगणवामा आव्यों छे जगतना बदाज धर्मोय इंसानों त्याग करवानूं कहियूं छे आ सुक्तीमा अहिंसाने जीवनमा स्थान आपवानों उपदेश आपवामा आव्यों छे आपणा राष्ट्रपिता गांधी जीए पड़ अहिंसानों ज मार्ग अपनाव्यों हतो साथ विद्या विनयेन शोबते भावार्थ विद्या विनयवडे शोबे छे समझुदी अहिं मनुष्यये प्राप्त करेली विद्या शिस्त के अनुशासन वडेज शोबे छे ते वाद समझा वामा आवेली छे सर्वशास्त्रोंने जाणनार ग्ण्यानी वैक्तीमा पण जो विनय के शिस्त नव होय तो तेने प्राप्त करेलू ग्ण्यान नकामू छे जीवनमा विनय के शिस्त नव होय तो आपने मेडवेली विद्यानों कशो अर्थ नथी माटे विनय के शिस्त उच्च जीवनमाटे खुबज जरुरी छे आठ उत्सव प्रियाहा खलू जनाहा भावार्थ मनुष्यों खरेकर उत्सव प्रिया होय छे समझुदी अही संस्कृत साहित्यना कवी कालीदासनू सुप्रसिद्ध वाक्य मनुष्यों खरेकर उत्सव प्रिया होय छे अपवामा आव्यों छे काली दासना आ कथनमुजब मनुष्य जीवनमा दुख विशेश प्रमाणमा अने सुख बहुज अल्प मात्रामा छे आ थीज आपनने सुख माटे आनन्दनी जंकना होई छे तेथी आपने विविद उत्सवो, परवो, सहवारो, वगेरे उजवीने आपना जीवनने आनन्दमाई बनाववानों प्रयत्न करता रहिये छिए आगडना तास पर जाओ